कि नमस्कार कि स्वागत है आप से लोगा टार्गेट और जीनियस पर मैं घिर्जिस कुमार तियारी आपको स्ट्रेंथ हम मैट्रिल यहां पर पढ़ा रहा हूं स्ट्रेंथ हम मैट्रिल का 80 लेक्चर कंपलीट हो गया है अब 81 लेक्चर हम आज आगे बढ़ाएंगे चैप्ट मैं हम इसेंट्रिक लोडिंग कि बात कर रहा हूं थे चैप्रीभ的 लेक्चर मैं हम से लोगने इस 눈 को अंपलीट किया है और तो आज गुक्र में पूलों अ मैंदेड को आंगे बढएंगे कम्बाइंद बेंडिग ऑन्डिक किस हमने करा दिया था वाट ready the value of equivalent bending moment we have already discussed and calculated the equivalent bending moment will come out the 1 by 2 M plus under root M square plus T square when bending moment M and torque T is applied simultaneously एक साथ अगर M और T लग रहा हो तो उस समें equivalent bending moment आपका आया था 1 by 2 और फिर M plus under root M square plus T square स्वाइब तो यह हम से लोग ने 81 lectures कर रहें इसेंट्रिक लोडिंग की बात हो रही थी और इसेंट्रिक लोडिंग का मीनिंग हम से लोगने डिसकुस किया तो वाट इस अब देनिगों फी सेंट्रिक लोडिंग डिस टाइप आप लोडिंग इस नोन ऐस एंट्रिक लोडिंग फिर हम सालों ने इसमें देखा इस इस दा जमेट्रिकल सेंटर इस दा जमेट्रिक लॉसेंट्र लाइन थीज़ है थोड़ा से आभ ध्यान से देखिए गज़ीज़ आपको देखेंगी तो इस इस दो जमेट्रिकल सेंटर लाइन आप दो मेंबर जमेट्रिक एक्सिस और बेमबर अलोड इजएप अप्लाइट एक्सेंटर आग डिस्टेंस अफ इए डिस्टेंस अफ इस दिस दा of action of load because the line of action of load and geometric axis both are not coinciding with each other there is eccentricity II so we can say this is eccentric loading what is the effect of this corner of this corner if we replace the force at the center other hand is so moves will replace Kari Kaha per center per and and other hand replace Kari for school Kaha per center per how do you do in the middle of the for school Kaha per center per चलिए ओके तो अगर हम फोर्थ को यहां सेंटर पर रिपलेस करें तो यह पी आपका लगी रहा था पी आपका लग रहा था और पी के इक्वल अपोजिट आपने लोड माल लिया पी के एक और आपोजिट आपने एक लुड एक जोन कर लिया सेंटर पर यूनव एजूम्ड द्छाइब एद्ध और इस पीया इन अपरेड़ आपने लुड पी जोन कर लिया अब इसमें अब ध्यान से देखेगा बोठ पी this P and this P will manage to each other will cancel out to each other but form a couple and the direction of couple will be clockwise the direction of couple will be clockwise तो आप यहां भी बता सकते हैं कि direction of couple M equal to P into E and P is directly applied to the center तो this load transformed to this condition means क्या निकल के आए कि अगर आप eccentric loading करते हैं अगर आप क्या करते हैं eccentric loading करते हैं center किसकी direct compression सेंटर पर इसका प्रभाव सेंटर पर जानना चाहते हैं तो सेंटर पर डाइट पी तो होगा ही होगा उसके साथ-साथ यहां पर वह एंख है यह कपल करते हैं बतलब अगर आप कोंसेंट्रिक करते हैं करता है siلك शिर्वर सिट या दारीट कोनबरेशन आयगा तर अगर सेंटर से हटके एसां टर्ट करते हैं तो आपका डरेट कंप्रेशिव इस्ट्रेस तो आएगा ही आएगा उसके सासथ बेंडिंग भी आएगा अब अगर अगर हम P से पूचहें कि तुम क्या करणी है तो पीवी फ्रडूस ट्री परऊक्स की विलिस हैं घ्राइट से तो अगर हम ध्यान से पूछें पी से देखें पी अगर डाटली सेंटर में हो तो पी इन्टू यह जीरो हो जाएगा आपका पी बाइए डारेक्टली क्या होगा कंप्रेसिव होगा फॉर और क्रॉस एक्षन तो यहां पर अब बात आ रहे हैं कि पी क्या डेवलब करेगा तो बेंडिंग मोमेंट से बात करें कि तुम क्या करोगे तो यहां पर यहां पर कंप्रेसिव करेगा और और सब जगों पर इन दोनों के ऐसे बीच में यहां टेंसाइल टेंसाइल और यहां पर कंप्रेसिव कंप्रेसिव और अगर हम अगर हम बात करें पी से कि तुम क्या करो तो पी जो आपका होगा वो आपका वो बेंडिंग आपका क्या करेगा कुछ पूर्शन में टेंसाइल और कुछ पूर्शन में कम्प्रेसिव अल्टीमेट बात यहां पर आई कि अगर आप यहां पर यहां पर यह कह सकते हैं कि इसको हम इक्युवेलेंट मानेंगे इसी के कि बीच में लोड पी है यहां लोड पी है और मोमेंट जो आपका लग रहा है वो पे इंटू ई है और इसके लिए आप ध्यान से ध्यान रखिए तो पी की वज़े से फोल क्रॉस सेक्षन में पी की वज़े से होल क्रॉस सेक्षन में क्या डबलफ होने आला है इंटायर क्रॉस सेक्षन में आपका सिन्ट में परफ्रत कहां क्वाम करते हैं कि हर एक फाइबर में हमारा स्ट्रेस का मान अलग-अलग होता है अगर यहां आप ध्यां से देखे तो इसके सेंट्राइट के इस पार यह सबको टेंशन और इधर क्या देगा कंप्रेशन तो यह एक्चुल में आपका यह होगा सिग्मा मैक्स टेंशन और यहां होगा सिग्मा सी मैक्स अब ध्यां सुनिए अगर आपका इसेंट्रिक लोडिंग है तो इसेंट्रिक लोड को डारेक्ट लोड के साथ साथ आप एक बेंडिंग मोमेंट भी लगता हुआ मान सकते हैं इसेंट्रिक लोडिंग है तो डारेक्ट लोड के साथ साथ एक बेंडिंग मोमे इस पीट है डाट कि अब यहां जागे डारेक्ट लोडिंग के से इस्ट्रेस आएगा पीवाई ए तू ऑट दा एंटायर क्रोसेक्शन तू पिटू भाई दिश्टिबूशन गीनिग ने लाप पहले सी जाते हैं एक इस ट्रेस डिस्टिबूशन बेंडिंग के वेथा लग ह मैं कि यहां आप कर सकते कि लब साइबर में मैंक्समुंंग तो अगर हम बात करें तो पूरे-पूरे-पाइब पर अगर हम बेंडिंग की बात कें तो इसके इधर टेंशन है और इधर कंप्रेशन यह डिव टूप पी दोटू दाइट इस्टेश्ट और यह क्या है डिव टूब एंडिंग अब यहां पर आप ध्हां से अगर देखें तो इसके इस पार इस सेंट्राइड के इस पार डारेक्ट भी कंप्रेसिव है और बेंडिंग भी कंप्रेसिव है तो इधर कंप्रेसिव प्लस कंप्रेसिव है अगर हम इसके पार इधर बात करें तो इसके इस पार कोई दिक्कत नहीं इसके इस पार डायेक्ट भी कंप्रेसिव है और बेंडिंग भी कंप्रेसिव है पर इस पार अगर हम बात करें तो डायेक्ट तो कंप्रेसिव है पर बेंडिंग क्या है टेंसाइल है बेंडिंग क्या सबर टेंशिन आएगा ऐगा कि कंप्रेसिव मुफ पाइगा अगर बैंडिंग कि वेए से इस्ट्रेस जादा एंगर बैंड़िंग की वेए तो यह जीरो भी आ सकता है अगर बेंडिंग की वैश से इस्ट्रेस और डाइट कम्प्रेसर्ण दूनों बराबर आ गए तो इस फाइवर में यहा जीरो आना तहह है अगर बेंडिंग की वैश से जादा अब यहां तो आप इसको थोड़ा सा बुकलेट से पड़ें ध्यान दें बहुत बहुत बहुतर चीजें आपको समझ में आएंगी यहां तक हो गया तक is eccentricIch इज़ एब एजंट्रिक्ट्रिक्रीश यो अब और गूसेश टू टॉट आफ הת को यह क्यों एक हुगा कंप्रेसिभ तो डारेक्ट इस्ट्रेस डारेक्ट इस्ट्रेस पी वाई ए डिव टू डारेक्ट लूडिंग बेंडिंग इस्ट्रेस क्या होगा अब बेंडिंग इस्ट्रेस अगर आपसे बात करें तो बेंडिंग इस्ट्रेस M by I into Y ही होता है और यहां M का मान क्या है P into E तो बेंडिंग इस्ट्रेस इकोल टो M by I into Y M by I into Y due to bending moment अब यहां पर combine direct and bending by eccentric load combine direct and bending by eccentric load P is applied P into E हो गया P यहां पर अब डारेक्ट यह दोनों का summation आ गया यह हम आपको भी करा चुके हैं अभी अभी कराए थे तो कोई दिक्कत नहीं हुई होगी यहां पर direct summation आ गया P तो डारेक्ट कंप्रेशन है पी क्या है direct compression है पी इस डारेक्ट कंप्रेशन और इसके बाद क्या आ गया बेंडिंग इसके बाद आप क्या गया बेंडिंग आ गया अब बेंडिंग के उसे P into E इस फाइवर में टेंशन इस फाइवर में कमप्रेशन इस फाइवर में टेंशन इस फाइवर में कमप्रेशन तो अब आपको डिरेक्टली साइच चीजे दिखने को मिलेंगी क्या है Now following figures सोच the distribution of diet and combined bending stress दो figures आपको दिखाएगा यह सो करेंगे कि diet combined और bending stress कैसे होंगे तो diet stress तो भाई या compressive nature का होगा direct compressive stress that is equal to PYA और यह क्या होगा bending stress होगा और bending stress होगा sigma equal to MYYI अगर आप फील करें इसको थोड़ा 3D view में एक बार हम ध्यान देते हैं हैं तो यहाँ पर ऐसे बात थोड़े यह ऐसे यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपका direct तो है ही direct stress तो P है यह P directly सब को दवारा है हर एक particle को दवारा है P सब को दवारा कितने stress से दवारा है PYA stress से दवारा है पर उसके सासत एक bending moment भी है और ये bending moment P into E है अब P into E क्या है रहा है इसको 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 इन सबको खीच रहा है इन सबको क्या कर रहा है खीच रहा है ऐसे और इन सबको इन सबको दबा रहा है इन सबको क्या कर रहा है दबा रहा है ऐसे ठीक है इन सबको खीच रहा है इन सबको दबा रहा है इसके इस पार की कहानी क्या है इसके इस पार की ये कहानी है कि सब लोग P भी दबा रहा है P by A भी दबा रहा है और M Y by I भी दबा रहा है बोथ क्या हैं कम्प्रेसिव है बोट क्या है? कम्प्रेसिव है इस लाइन के इस पार पर अगर हम इस लाइन के इस पार की कहानी देखें तो इस लाइन के इस पार की कहानी में आपका P by A जो है ये कम्प्रेसिव है और M Y by I जो है ये टेंसाइल है ये आपका क्या है? तेंसाइल है इस पार तो अगर हम देखे तो maximum टेंसाइल कहा है maximum टेंसाइल outer फाइबर अब अगर यह माले जेंफ टेंसाइल वाला पि वाई ए से और वह भी maximum वाला जादा हो गया तो इस फाइवर में आपका net टेंशन आजाए अगर यहां इस फाइवर में टेंशन आजाएगा तो अब ध्यान दीजिए यहां पर इंपोर्ड इंपोर्ड बात चल रहा है now following figure so the distribution of direct and combined stresses combined bending stress this is direct compressive stress which is equal to P by a and compressive in nature and compressive in nature and this is bending stress distribution and bending stress distribution fibers left side to the centroidal axis fibers left side to the centroidal axis will will feel the tensile stress while fibers right side to the right side to the centroidal axis will feel the compressive bending stress since left side to the centroidal fiber there is conflict bending develop the tension and direct will develop the compression while right side to the the centroidal axis right side to the tensile centroidal axis there is no conflict there is no conflict here this is compressive and direct is also compressive so we can see that the right side to the right side to the centroidal axis all fiber will be in compression all fiber must be in compression from the right side to the centroidal axis but left side to the centroidal axis the extreme fiber may be in tension or may be in compression this will depend upon the corn butter this will depend upon who is maximum bending stress is maximum or diet stress is maximum if bending stress is maximum then right side the extreme left fiber the extreme left fiber will be will be in tension and if bending stress and bending stress is equal to direct stress then extreme left fiber has no stress okay okay so now we have to talk about total maximum compressive stress at the extreme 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 fiber now what is this condition is extreme right fiber extreme right fiber so extreme right fiber is maximum maximum compressive stress that is direct as well as bending and diet compressive stress equal to p by p by a and bending stress equal to p into p into e that is m p into each m y by i and this will come out the i equal to a k square this is not the new concept for you this is old concept that moment of inertia is the product of product of square of radius of gyration and area cross-sectional area so next maximum compressive stress at extreme right fiber for the given , stil addition to given loading condition so given loading let us know how dignified losing meaning , पी के साथ एक आपका M भी है P into E तो यह एक्स्ट्रीम राइट फाइबर एक्स्ट्रीम राइट फाइबर और बोद भी आड आउट ठीक है मैक्सिम्म कंप्रेसिव अब यहां पहले कंप्रेसिव बोल दें तो निगेटिव लिखनेक देड़ नहीं है एक्स्ट्रीम राइट फाइबर और यह होगा आपका P by A और E into Y अपन के स्कॉर कामन तो यह आपका फैक्स्ट्रीम टेंसाइल इस्ट्रीम और मैक्स्मम टेंसाइल आ भी सकता है तो यहीं आ सकता है यहां पर तो मैक्स्मम कंप्रेसिव ही आएगा यहां पर तो कंप्रेसिव ही आएगा और यह आएगा P by A आपका ब्रेकेट में आएगा E y अपन के स्कॉर इंटु आई अपन के स्कॉर प्लस वन यहां पर तेंसाइल आ सकता है और तेंसाइल अगर हम बोल रहें तो हम मान रहें कि बेंडिंग जो है वो डारेक्ट से बढ़ा है हम यह मान रहे हैं इस लोट तभी आएगा ही जब आप श्विक कर रहें का ऑजूकर रहें सिग्मा बेंडिंग इज ग्रेटर देन सिग्मा डारेक्ट वा बेंडिंग अगर ज्ञुडा हुआ if bending stress is more than the direct stress then we can say we can say what we can say the extreme fiber may be in tension and if the bending is greater than direct then 100% sure the left extreme fiber will be in tension तो यहां से बाता ही extreme tension यहां पे क्या आई sigma b कमान p into e into y m into y upon i i is ak square minus pa y minus there will be difference of these two because there is conflict between direct and bending stress that or bending stress की बीच में जगड़ा है बाई और if there is conflict then there is difference ठीक है there will come out the difference तो p by a e into y upon k square minus 1 p by a e into y upon k square minus 1 ओके बात समझे अब यहां पर if bending is greater than direct note note दिलाएंगे note पहले सी बात if bending is greater than direct then there then always will be sigma tensile tensile होगा but if sigma b is less than or equal to bending then there will not be any tensile stress कहीं पर भी tensile no tensile stress develop होगा अगर आपका bending stress जो है bending stress क्या है p into e into y upon i and i equal to अगर आप से पूछा है direct stress क्या है direct stress है py a maximum bending stress क्या है p into e into y upon i and i equal to ak square अभी सब क्यों पढ़ रहे हैं कौन जादा कौन कम जो आएगा उकर देंगे यार क्या दिक्कत है यहां का पूछेगा दोन बेंडिंग के वी निकाल लेंगे डाइक भी निकाल लेंगे जो बड़ा है उन दोनों का इस कॉर्णर पर डिफ्रेंस इस कॉर्णर पर समेशन बीच में आपका जो है कि समझ में आ रहा है न तो यह सब क्यों कर रहे हैं अब ध्यान दीजिए जो आपके कॉलम का मैट्रियल जो होता है वह आपका हमेशा कंक्रीट का जनरली बना जता है और कंक्रीट एक बिट्रिल मैट्रियल है और बिट्रिल मैट्रियल कंप्रेशन में स्ट्रॉंग होते हैं बिट्रिल मैट्रियल आर स्ट्रॉंग इन कंप्रेशन और वीक इन टेंस तो बेटरल मेटरेल आपका कंप्रेशन में स्ट्रॉंग होगा और टेंशन में भीख होगा उस सिच्वेशन में आप यह कह सकते हैं कि हम ऐसी लोडिंग करना चाहेंगे कि कि किसी भी ही जगा पर टेंसाइल इस्ट्रेस आई ही ना अगर कहीं पर भी टेंसाइल इस्ट्रेस नहीं आया जबसे चांस कहा है इस फाइवर में एक्स्ट्रीम याए तो हमक करते indruck हां होता है कि हमारा मेविए dużo और हम चाहेंगे कहीं भी किसी भी जगह पर आपका टेंसाइल स्ट्रेस डवलफ ही ना हो और जो हम चाहते हैं कि कहीं पर भी टेंसाइल डवलफ ही ना हो और जब कहीं पर वी टेंसल इस्ट्रेश डाप ना हो तो हूस सिचुएस्टेशण कि ले गर anlam his के व characteristics व्लभब होतोगा एक एक तो अवर हर जगा क्या so होगा फूरी बात क्लियर हर जगा compressive stress ही develop होगा अब आगे बाढ़ते हैं अगर हर जगा compressive stress होगा तो आप कह सकते कहीं पर भी टेंशन नहीं कहीं पर reverse condition नहीं रिवर्स का मतलब compression का टेंशन हो जाए but the entire cross section will feel each and every point will feel the same type of stress means every cross section will feel the compressive stress हर एक जगा पर each point of the cross section will feel the compressive stress no reverse condition कई बारे पूझाया था कि no reverse condition के लिए no reverse stress के लिए condition बताई है no reverse stress मतलब क्या है कि टेंशाल stress develop ही ना हो उसके लिए आप क्या बताई है conditions बताई है तो कितना आसान है देखिए भी करते हैं अगर आप for no reverse stress condition कोई भी आपका कहीं भी stress आपका क्या हो कि टेंशाल ना हो तो जहां ज्यादा chances हैं होने कि उसी को बचा ले जाओ बस उसी को बचा ले जाओ तो कहां पर ज्यादा chances हैं ज्यादा chances हैं left extreme fiber अगर यहां tension नहीं आया तो कहीं नहीं आएगा तो आप कोगे sir bending stress जो होना चाहिए वो direct stress से कम या बराबर होना चाहिए अगर bending direct से कम या बराबर यह पहली condition first condition for no reverse तो यह भी आप से पूछा भी गया है कि for no reverse stress condition the bending maximum bending stress must be less than or equal to direct stress अगर diet ही जीतेगा हर बार तो कहीं पर भी आपका compressive नहीं आएगा आप यहां पर बोल सकते हैं sigma b is less than sigma d और यहां पर सिग्मा टेंसाइल हमें सजीरो और sigma b का मान अगर देखें तो sigma b क्या था पी इंटु इंटु वाई अपान एक के स्कॉर यह क्या होना चाहिए यह क्या होना चाहिए यह पी बाइए से कम या बराबर होना चाहिए यह यहीं पर कॉमन लेलें तो पी इंटु वाई अपान एक के स्कॉर माइनस पी बाइए क्या होना चाहिए लेस दन और इकोल टो जीरो यहां से आप पी बाइए कॉमन लेलें तो यहां से आएगा E y upon k square minus 1 should be less than or equal to 0. This cannot be negative or 0. Then we can say E y upon k square should be less than or equal to 0. This is the most important case. E should be less than or equal to k square upon y. E should be less than or equal to k square upon y. Eccentricity इससे कम अगर रहेगा आप खुद सोचिए अगर आप ज़्यादा eccentric load लगाएंगे तो P into E बढ़ेगा, moment बढ़ेगा और moment जब बढ़ेगा तो उस situation में bending के directs से ज़्यादा होने के chances बहुत ज़्यादा है Eccentricity हमेशा क्या होना चाहिए? Eccentricity आपका हमेशा कम होना चाहिए. किस से कम होना चाहिए? K square by y से. या इसी को एक दूसरे format में कर दे दे हैं. Sigma bending should be less than or equal to sigma direct. Sigma bending is P into E into Y. Sigma bending is P into E into Y. अपान I should be less than direct क्या है? P Y A. तो यहां से यह भी कह सकते हैं. E should be less than or equal to I by A Y. I by A Y यह भी पूछा गया है. तो यह आप ध्यान रखिएगा तीन केसे हम आपके बता रहे हैं. For No Reverse Condition. For No Reverse Stress Condition. No Reverse Stress का महलब कहीं पर भी टेंसाइल ना आए. तो For No Reverse Stress Condition. Sigma bending should be less than or equal to sigma direct. This one, this is the first case. Second, आप कह सकते हैं. E should be less than or equal to I upon A Y. And third, आप कह सकते हैं. E should be less than or equal to I upon A K square रखेंगे. तो K square upon Y. Third, तीनों केसेस आपके पूछे गया हैं. तीनों केसेस आपके क्या हैं? पूछे गया हैं. अगर ऐसा है कि eccentricity I upon A Y से कम्या बराबर है, तो कभी भी आपका कहीं भी load जो लगे, जो भी आपके कॉलम में load लगे, load अगर आपके यहां लगा और इस E का मान अगर आपका less than or equal to K square Y है, तो कहीं पर भी गारंटी है, कहीं पर भी tensile stress develop नहीं होगा. eccentricity और ज़्यादा बढ़ा दोगे, और eccentric कर दोगे, तो आपका क्या आजाएगा? अगर आप eccentricity बढ़ा देंगे, तो गारंटी कहने कहीं आपका tensile stress आजाएगा. पर अगर आप eccentricity इससे कम रख रहे हैं, तो कभी भी आपका tensile stress कहीं पर भी develop नहीं होगा. तो ये तीनों बातें note कर लेजिएगा, most important cases है. अब एक और बात. एक और बात. माली जी एक column है. अब first case हमारा आपका चल रहा है, हमारा आपका for rectangular cross section. for rectangular, क्योंकि पूछा भी जाता है, बहुत अच्छे से पूछा जाता है, तो इसलिए आपको इसको ध्यान रखना पड़ेगा. for rectangular cross section. for rectangular cross section. तो जैसे हमने बोला कि rectangular cross section क्या है? rectangular word जैसे बूला, ठीक है? rectangular, तो आप P का, ये centroidal geometric जैसे P का मान, ऐसे. अब भई, eccentricity आपने कहा, eccentricity should be less than or equal to I upon I upon O Y. या फिर इसी को, K square upon Y बात में लिखा जाता, क्योंकि वो पूछा गया, इसलिए उसको करा, basic यही है. basic is this. इस centricity should be less than or equal to I upon A Y. अब यहाँ पर अगर ये आपका rectangular cross section है, तो I का मान क्या होगा, A का मान क्या होगा, Y का मान क्या होगा. जैसे इसमें ही बात कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर आए कि P यहाँ लगाए. this is मालूब B और this is H. if this is H, and this is equal to B. अगर ये B है और ये H है, और यहाँ से यहाँ तक की eccentricity जो है, वो आपने मालीजे E लिया है, तो E आप E लिया है. अब इसमें moment इसी axis के बाउड तो आएगा, moment इसी axis तो I इसी axis के बाउड लेंगे, तो यहाँ पर I जो होगा, वो क्या होगा? I होगा HBQ by 12, HBQ by 12, Y जो होगा, वो BY 2 होगा, A जो होगा, वो क्या होगा? BH होगा, आप ध्यांस देखो, जब आप eccentricity आगे लगाए, तो इसी axis, जिस axis के बाउड लगाए, उसी के amount तो आपका I होगा, और I यहाँ पर HBQ by 12 होगा. आगे बढ़ें, तो यहाँ पर E का मान क्या होना चाहिए? less than or equal to, I is HBQ by 12, and A is BH, and this is BY 2. तो यहाँ से, अगर आप ध्यां से देखें, तो यह आपका आएगा BY 6. इसेंट्रिसीटी का मान जो आएगा, वो BY 6 आएगा, इसेंट्रिसीटी सुट भी लेस दन or equal to BY 6. इसेंट्रिसीटी सुट भी लेस दन or equal to क्या आएगा? BY 6. नोट के लिए ध्यां से देखें, पी यही सेंट्रिक दूरी है, यही सेंट्रिसीटी है. यही आपकी क्या है? इसेंट्रिसीटी जो यहाँ पर दिखाई गई है. तो अगर आप ध्यां से देखें, तो आप I का मान HB cube by 12 लेंगे, Y का मान BY 2, A का मान B into H, और by substituting these values in this condition, तो जब आप substitute करेंगे, तो आएगा E should be less than or equal to BY 6. क्लियर हुआ ना? क्लियर हुआ. अब एक बहुत important बात को समझ जी है. मालेज यह आपका कॉलम है. यह आपका क्या है? कॉलम है. यह dimension B है, यह dimension H है. अगर आपने इससे BY 6 दूरी के अंदर लूड लगा है, इससे कितने दूरी के अंदर? इससे कितने दूरी के अंदर? BY 6. इससे कितने दूरी के अंदर? BY 6. ऐसे अगर इधर लगा देते, तो इधर भी तो BY 6 आता हा, तब उस situation में यहां tensile W होने के chance होते हैं. यहां भी तो B by 6 के अंदर लगाएं तो कोई दिक्कत तो नहीं है ऐसे अगर किसी ने कहा कि हम यहां पर लगाएं यहां पर तो इधर H by 6 इधर H by 6 यह भी तो दूरी आएगी यहां से आप यह दूरी H by 6 अगर लगा दें इधर H by 6 दूरी पर लगाएं तो भी आपका कहीं पर भी टैंसाली स्ट्रेश डेवलाफ नहीं होगा क्यों अरे बाई जैसे आपने क्रॉस एक्षन में कहा कि गुरु जी यहां से B by 6 दूरी के अंदर तक लगाओ कोई दिक्कत नहीं है तो इसी का रिवर्स आप इधर भी तो आप कह सकते हैं कि इधर भी तो हम 26 दूरी तक लगा सकते घ्राव ऊंप समय जैसे इसकी वज़ेसे यहां टेंशन के चांस अंश थे खार्श हो कि और क्या चीजी बदल जाएँगी reverse हो जाएंगी बस इतने ही तो होगा लेकिन आप इस साइड भी तो बी-बई-6 जा सकते हैं कि तोटल क्या हुआ अकर इधर बी-बै-6 इधर बी-बै-6 तो यह टोटल क्या हुआ बी-बै-3 यह टोटल क्या हो गया बी-बै-3 एड़ कर लो दी बाइवाइवाइज 6 करोगे वीवाइज 6 हो जाएगा مतलब आप है कि बीचका 1 take अगर ँद्ड वाइज 3 तो क्या यह दूरी भी तो वी वाइज 3 बचेगा रिख करके बनाने में इसा हुआ है यह धर भी थो वी वाई 3 बचेगा क्यों क्यों कि अरे भाई है और सेंटर बीवाई 3 निकल गया तो उधर भी वी थ्री बचा इधर भी वाई 3 समझ पार है ना एकदम क्लियर हो रहा होगा कोई डाउट नहीं होगा तो अब फिर से एकदम revise कर दे रहे हैं चीजों को बहुत tension नहीं लेना है ने तो ultimately तो आप रट ही लोगे कोई बहुत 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 नहीं है यहां से यह, यहां से किसी ने कहा कि एक ऐसी distance बीवाई 3 है, बीवाई 3 है इसके बीच में अगर आप लूड लगाते हैं इधर, sorry, बीवाई 6 ये भी है बीवाई 6 ये भी है और बीवाई 6 ये भी है तो total क्या हुआ, total distance ये आपका आया बीवाई 3 है अगर आप बीवाई 3 में लगाते हैं तो आप चाहें जहां लगा लीजिए कभी भी tensile stress डेवलप नहीं होगा तो ये बचा हुआ कितना रह गया ये भी आपका बीवाई 3 रह गया और ये भी आपका बीवाई 3 रह गया ऐसे किसी ने कहा कि अरे गुरुजी आप बी के चक्क्र में पड़े हो हम एच के चक्क्र में जा रहे हैं बी है और ये क्या है एच है तो जब आप जब आप एच की बात करेंगे ये तो ऐसे question में ये भी तो आएगा कि इधर से आप और इधर से आप इस दूरी में अगर आप लगाएं इस दूरी में लगाएं तो भी तो stress डेवलर नहीं होगा ये आपका h by 6 होगा और इधर का ये आपका क्या होगा ये भी h by 6 होगा तो अगर आप यहां के h by 6 में यहां के h by 6 और यहां के h by 6 इन दोनों के बीच में लगाते हैं यहां भी लगाते हैं तब इसके जैसे उधर लगाते हैं तो इसके टेंसन आने के फाइवर चांसिज जाता है इधर लगाएंगे तो उसके टेंसन इस वाले फाइवर के टेंस हाहिल होने के चांसिज जाता है तो आपका उधर से भी मिलके क्या आएगा अगर इधर उदर इस्ट्रेस लगा रहे है तो कहीं पर भी टेंसाली स्ट्रेस डेवलब नहीं होगा अब ध्यान से सुनिएगा इसेंट्री सीटी जो है अगर कोई पूछे इसेंट्री सीटी तो वो वन थर्ड नहीं है वो ह्च भाई 6 है या भी भाई 6 है इसेंट्री सीटी जो आ रही है वो क्या है इसेंट्री सीटी आपकी बहुत ज़्यादा नहीं है तो इसेंट्री सीटी आपकी अगर हम बात करें तो यहां पर अगर यह axis है यह axis है इस centricity by 6 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए तो यहां ध्यान रखेगा ऐसे एक region मिलेगा ऐसे एक region मिलेगा जिसमें यह distance आपकी by 3 होगी यह distance आपकी by 3 होगी यह distance आपका होगा h by 3 क्योंकि यह पूरी दूरी क्या है h है और यह distance जो आपका होगा यह यह distance जो होगा यह है यह आपका distance होगा by 3 क्योंकि यह distance b है तो एक ऐसा region मिलेगा एक ऐसा छेत्र मिलेगा कि अगर आप इसमें लोडिंग करते हैं इसमें आप कहीं पर भी पी लगाते हैं इस सेक्षन के ये एक क्रॉस सेक्षन है इस सेक्षन के एक ऐसा रीजन मिलेगा इसमें अगर आप लोडिंग करते हैं इसमें अगर आप क्या करते हैं लोडिंग करते हैं इसके अंदर अगर कहीं आप लोडिंग चाहे यहां लगा दो इक्स्ट्रेम इस वाले हद पर लगा दो चाहे जहां तो इसके अंदर अगर कोई लोडिंग करते हैं तो किसी भी फैवर में कोई भी रीवर सीटर्स नहीं डेबलोफ होगा है इसलिए इस एरिया को हम कोर एरिया कहते हैं या कहिं कहिं इसको हम क्या बोलते हैं कर ने तो ड talk एरिया करन एरिया को एरिया एक ऐसा क्रोस सेक्षिन का सेंट्रल एरिया है जिसमें अगर लुड एप्लाई हो तो कहीं भी किसी भी फाइबर में आपका need sound is develop culture area a yar accommodated area is the area is the central area of the cross section is the core area or central area the cross section on which it will load is applied there will be no tensile stress only compressive stress will be at each and every point of the अगर आप core area के अंदर की वात करते हैं core area के inside कोई भी compressive stress लगाते हैं तो ये guarantee है कि कहीं बर किसी भी fiber में tensile stress डबलब नहीं होगा इसलिए जान है इस जान के अंदर अगर आप कहीं भी load लगाते हैं और ये जानने की जरुवत की उपड़ी core area की क्योंकि core area हमें indicate करता है कि इसते बाहर अगर load लगा देंगे तो fiber में कहीं न कहीं extreme fiber में tensile stress डबलब ठीक है tensile stress develop हो जाएगा बास समझ में आ रही है न इसलिए हमसे लोग इसी area में ही हमेशा क्या करते हैं loading करते हैं इसी area में क्या करते हैं लोडिंग करते हैं जिससे मेंबर क्योंकि हमां मेंबर बिटल मेंबर कांप्रेशन में क्या होते हैं स्ट्रोंग होते हैं हम इसकी बात करें तो यह distance आपका क्या है by3 यह distance क्या है by3 और अगर इस distance की बात करें तो यह क्या है by3 इसका मतलब क्या है कि Central आप by3 और by3 के अगर अंदर रहेंगे इसलिए बुला जाता है रेक्टाइंगूलर क्रॉसेक्शन एरिया वन थार्ड रूल को फॉलो करते हैं रेक्टाइंगूलर क्रॉसेक्शनल एरिया क्या करते हैं वन थार्ड रूल को फॉलो करते हैं कैसे रूल? वन थार्ड रूल जब वन थार्ड रूल क्या है? one third rule क्या है कि central one third area ही core area होता है Central one third area ही क्या होता है core area होता है किस case में? rectangular में अगर यह square हो जाए तो उसमें भी central one third area ही आपका क्या होगा core area होगा और इन सब situations में आपका rombus बनेगा core area जो होगा वो कैसा होगा रोंबस बनेगा ये ध्यान रखिएगा ठीक है ये आपका बीवाइसिक्स और उधर एचवाइसिक्स तो अब फिर से थोड़ा और एक क्लियर इमेज के साथ हमसे लोग उतर रहे हैं चीजों को समझा रहे हैं ये एक कॉलम है और कॉलम ने जिद पकड़ी है कि हम में हमें कभी भी आैं टेंसरेर मतदेना कहीं भी लोड़ाओ टेंसर मतदेना हमने कहां तुम ब्राई और ये कहां अच्स ऐसे आपने दोनों एक्सिस ड्रॉ की, माल लो इस एक्सिस को हम X नाम देते हैं, इस एक्सिस को माल लेजी Y, तो Z आपका longitudinal axis होगा, जिसके along आप क्या करेंगे, loading करेंगे, अब question है कि इससे B by 6 जा सकते हैं, इससे H by 6 जा सकते हैं, eccentricity one third नहीं होता, eccentricity maximum eccentricity one six होता है, फर दोनों साइट का मिलाक्य अगर देखा जाएं, तब आपका one third हो जाता है, तो एक साइट का तो आपका eccentricity क्या होता है, एक साइट का eccentricity आपका, ध्यान दीजिएगा, बहुत important बात चल ले, यह एक साइट का B by 6, एक साइट का इधर H by 6, तो total जो आपका इधर भी H by 6, इधर भी H by 6, अगर हम इस region में हैं, इस region में हैं, तो this is core area, और इसका shape कैसा होगा, rhombus होगा, shape क्या होगा, rhombus होगा, diagonals एक दूसरे के 90 degree पर cut कर रहे होगे, और core area अगर यह X है और यह Y है, ध्यान से देखो, यह X है और यह Y है, तो इधर और इधर, इस line का equation, क्योंकि यह B by 6 है, और यह आपका क्या है, H by 6, यह आपका क्या है, H by 6, तो इस line का equation तो आपको होगे, सर, क्या आसान चीज पूछ रहो, X by B by 6, अन्ता खंड अगर आपको पता हो, और यहाँ पर आप बता सकते, Y by H by 6 equal to 1, ऐसे अगर हम इसका पूछें, इसका, तो इसका आपका आएगा, X by B by 6, Y उधर है, तो प्लस Y by minus H by 6, minus Q भाई, minus Q minus Q, क्योंकि यह distance, अगर वो H by 6 है, तो इधर minus H by 6 हो, ऐसे आप इसका निकालेंगे, तो यहाँ Y positive X negative, और इन दोनों cases में दोनों negative, तो आप देखेंगे, तो एक जो आपका trapegy, जो बनेगा, सम चत्तुर्भुज इसको बोलते हैं, square और rectangle में core area room bus होता है, एक साथ लिखा देंगे, सब परिशान न होगी, सब एक साथ लिखा देंगे, तो इक questions आपसे पूछी जा सकती है, और area का, core area क्या होता है, core area rectangular या square में आपका one third rule follow करता है, जब one third कैसे हो गया सर, six था, तो दोनों तरब की वज़े से, बी बाई six, बी बाई six से अगर किये, तो बी बाई three हो गया, बास तो हमेशा one third rule follow करता है, चीजे आपको clear हो रही होंगी, बहुत बहतरीन तरीके से हम तो लोगों ने किया है, rules ये तीनों नॉर्म्स आप याद रखेगा, तीनों नॉर्म्स पूछे जाते हैं, हम इसी को apply क करते हुए चीजों को आगे बढ़े हैं, इसमें जैसे, अब जैसे इधर की तरफ बात करते हैं, तो कुछ नहीं यार, यहां एच जो आई जो होता है, बी एच क्यूब हो जाता है, फिर भी एच बाई six आ जाता है, जहां बी बाई six आ हो ही, हईच बाई six आ जाता है, कोई आई चीज नहीं थी, एक एक करके, एक एक करके सारी चीज़े हमने आपको बताई है, ठीक है, वेर अब आपसे question, के what is k, तो k is the radius of gyration about the bending axis, अगर हम यहां मान रहे हैं कि bending is less than direct, अगर bending डारेक्ट से छोटा है, तो आप बताए, डारेक्ट वाला जो आया था, वो हर जगा से सेम आया था, डारेक्ट वाला तो सेम आया था ना हर जगा, और जब डारेक्ट वाला सेम आया था, और bending वाला जो आया था, इस साइड टेंशन और इस साइड कंप्रेशन, इस साइड कंप्रेशन, यह बेंडिंग है, और यह छोटा है, यह बेंडिंग है, और यह तो कुछ यहां डिफ्रेंस बचेगा और यहां पर दूनों सम हो जाएंगे यहां पर डारेक्ट माइनस बेंडिंग निगेटिव आएगा और यहां पर दूनों निगेटिव जब बेंडिंग और डारेक्ट कम और इस सिच्वेशन नो कोई reverse compression थ्रूआउट रिवर्स स्ट्रेस नहीं हुगा कहीं पार टेंसाइल नहीं हूगा और फ्रू आउट दा लेंध। आपका क्या रहेगा तुल्स 77 नोंरर ब्रूज मिम्हा लिगShare a YouTube Sumire पर दोनों जुड़ जाएंगे क्योंकि ये भी compressive ये भी Compressive तो जब आपका bending जादा हो जाएगा वेन बैंड इस्ट्रेस देन डेर्ड इरफ एस्ट्रेस आट एक्स्ट्रेम फाइबर उस समय यह तब है जब bending direct से ज़्यादा हो जाए और यह तब है जब bending direct के बराबर हो जाए तो जब बराबर होगा जब यह और यह बराबर होगा और सब जगह यह जितता जाएगा तो हर जगह और compressive ही आएगा यहाँ पर भी कोई reverse stress condition नहीं होगी जब bending और direct दोनों क्या होंगे सब सिगमा डीवी यहां twice compressive आ जाएगा twice compressive क्योंकि ये मान और ये मान बराबर है तो तीनों cases आपको समझ में आए होंगे और हम से लोग फिर आगे सेक्षन की बात करेंगे, रेक्टेंगूलर सेक्षन की बात को थोड़ा सा revise करेंगे, ठीक है तो आज के लिए इतना ही आप से लोग खुस रहें, मस रहें, regular class अटेंड करते रहें, बहुत-बहुत धन्यवाद